सादर प्रणाम सभी को, मैं Neerja चौधरी एक बार फिर आपके अपने चैनल में आप सभी का स्वागत एवं अभिनंदन करती हूँ। आज के वीडियो में हम आधुनिक भारत की श्रृंखला यानी कि इतिहास को आगे बढ़ाते हुए बात करते हैं बंगाल की नवाबी के अंत की। यानी कि आज के वीडियो में हम शुरुआत कर रहे हैं कि किस तरीके से बंगाल में जो नवाब थे उनका अंत हो जाता है और फाइनली वहाँ पर अंग्रेजों का अधिकार हो जाता है। तो इसकी शुरुआत हम आज के वीडियो से कर रहे हैं। बात कर लेते हैं कि पिछले वीडियो में हमने क्या पढ़ा था। पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था डूप्ले के विषय में, हमने डूप्ले की नीतियों के विषय में जाना था। हमने जाना था कि जो डूप्ले है उसकी नीति में क्या दोष रहे और डूप्ले का हमने मूल्यांकन पढ़ा था। तो आज के वीडियो में शुरुआत करते हैं उससे आगे की, यानी कि अब हम बात कर रहे हैं बंगाल के नवाबों की। सबसे पहले बात करेंगे इसी में हम अलीवर्दी खां की। जो अलीवर्दी खां है, इसका टाइम अगर कहें तो 1740 से 1756 तक का है। यहाँ पर क्या होता है, फर्रुख सियर का ध्यान होगा आपको, जो मुगल सम्राट था फर्रुख सियर, ठीक। मुगल सम्राट फर्रुख सियर के समय से ही जो मुर्शीद कुली खां है वो मुर्शीद कुली खां बन गया था नवाब बंगाल का 1713 में। अब क्या होता है, 1700 जब ये मुर्शीद कुली खां जो है इसकी मृत्यु हो जाती है 1727 में, और इसकी मृत्यु के बाद यहाँ पर इसका दामाद है शुजाउद्दीन। ये शुजाउद्दीन बंगाल की गद्दी पर बैठता है। अब इसके बाद क्या होता है, 1732 में, 1732 में जो अलीवर्दी खां है, अलीवर्दी खां को बिहार का नायब नाजिम नियुक्त किया जाता है। और इसने क्या किया होता है, जो अलीवर्दी खां है, अलीवर्दी कुछ कुशल प्रशासक है, यानी कि इसने कुशल प्रशासन और जमींदारों पर जो कठोर नियंत्रण किया था, उस कठोर नियंत्रण की वजह से जो राज्य है उसकी आर्थिक स्थिति में सुधार होता है। और इसने जो लगान वसूले गए थे वो लगान कंपेरेटिव ज्यादा वसूले थे, जिससे कि राज्य की आर्थिक स्थिति में वृद्धि हो जाती है, यानी कि राज्य की आय में वृद्धि हो जाती है। और ये यहाँ पर अपनी एक्टिवनेस की वजह से, अपनी तत्परता की वजह से, कार्यकुशलता की वजह से जो मुगल सम्राट है मोहम्मद शाह, मोहम्मद शाह, मोहम्मद शाह को 20 लाख की जगह ये यहाँ पर आय बढ़ा देता है, जो उसे मोहम्मद शाह को देता है, ये कर देता है यहाँ पर 30 लाख रुपया। यानी कि मोहम्मद शाह को पहले 20 लाख रुपया वार्षिक के हिसाब से आय भेजता था, लेकिन उसके बाद ये आय बढ़ा देता है और 30 लाख रुपया वार्षिक के हिसाब से वहाँ पर आय भेजना शुरू कर देता है। अब इसके इन कामों से जो है, जो सम्राट है वो बहुत ज्यादा खुश होता है, क्योंकि आय में बढ़ोतरी हो रही है। और जब आय में बढ़ोतरी हो रही है तो उसके बाद 1740 में अलीवर्दी खां को सूबेदारी सौंप दी जाती है बंगाल की, ठीक। सूबेदारी सौंपने के साथ साथ इसे आज्ञा पत्र भी प्रदान कर दिया जाता है। तो यहाँ 1740 में इसके साथ थोड़ा सा बदलाव आता है और सूबेदारी के साथ साथ आज्ञा पत्र यानी कि सूबेदारी का आज्ञा पत्र इसको प्राप्त हो जाता है। अब क्या होता है 1740 की ही बात है, गिरिया के युद्ध में जो शुजाउद्दीन का बेटा था सरफराज, ये सरफराज हार जाता है और सरफराज को हराकर ये यहाँ पर बंगाल का नवाब बन जाता है, यानी कि इसने सरफराज को हरा दिया है और सरफराज को हरा देने के बाद अब ये अलीवर्दी खां बंगाल का नवाब बन गया है। ये यहाँ पर जब ये अलीवर्दी खां जब ये नवाब बना है तो शुरू के जो कुछ साल होते हैं 1740 से 1751 तक के, ये शुरू के सालों में इसे हर साल लगभग मराठों के आक्रमण का सामना करना पड़ता है और फाइनली क्या होता है सत्रह सौ इक्यावन में ये मराठों से एक संधि कर लेता है और उस संधि के अनुसार ये मराठों को 12 लाख रुपया वार्षिक देगा चौथ और उड़ीसा का सूबा, ये इस संधि के अनुसार मराठों को इसे देना पड़ता है। यानी कि संधि होती है हर बार। शुरुआती जो दौर था 1740 से 1751 तक का जो दौर था, लगातार युद्ध हो रहा है। फिर फाइनली क्या होता है, ये उनसे एक संधि कर लेता है और संधि के अनुसार ये दो शर्तों को इसे मानना पड़ता है। अब क्या रहता है, जो अलीवर्दी खां है, जो हमने शुरू में ही देखा कुशल प्रशासक है, अच्छे गुण है इसमें, राज्य से जो है लगान जो वसूली है वो ज्यादा हो जाती है, यहाँ पर ये नियंत्रण करता है और टोटल राज्य की आय में यहाँ पर ये वृद्धि भी कर लेता है। ठीक है, अब यहाँ पर क्या होता है, ये इस बात से एक चीज में, में बहुत ज्यादा सचेत रहता है, बहुत ज्यादा अवेयर रहता है कि जो यूरोपीय व्यापारिक कंपनियाँ हैं वो यूरोपीय व्यापारिक कंपनियाँ बंगाल की राजनीति में अपना हस्तक्षेप ना बढ़ा पाए। यानी कि बंगाल में ये यूरोपीय कंपनियों के हस्तक्षेप को रोकना चाहता है और ये चाहता है कि कोई भी परिस्थिति ऐसी ना आए कि राजनीति में, बंगाल की राजनीति में इनका हस्तक्षेप हो, यानी कि यूरोपीय कंपनियाँ जो यहाँ पर व्यापार करने की दृष्टि से भारत के अंदर आई हैं। अब क्या होता है, ये इनसे भी किसी तरीके का हस्तक्षेप नहीं चाहता और ना ही ये इनके किसी व्यापार में किसी भी तरीके का हस्तक्षेप करता है। अब हस्तक्षेप क्यों नहीं करता? क्योंकि वो व्यापारिक कंपनियाँ यहाँ पर व्यापार कर रही हैं तो इससे इसकी राज्य की आय में बढ़ोतरी हो रही है, तो राज्य को धन की प्राप्ति हो रही है, तो इसलिए ये इनके साथ हस्तक्षेप नहीं करता। एक कथन है इसी से संबंधित, स्केप्टन ने कहा था कि वो जो अलीवर्दी खां है, वो यूरोपियों को मधुमक्खी के समान समझता था, जिनसे शहद तो प्राप्त किया जा सकता है, लेकिन अगर उन्हें छेड़ा तो वो डंक मार सकती हैं, ये वो समझता था। और सत्रह सौ छप्पन की बात करें तो सत्रह सौ छप्पन में इसकी फाइनली मृत्यु हो जाती है। अब जब इसकी मृत्यु होती है, मृत्यु के बाद सिराजुद्दौला आसीन होता है गद्दी पर। सिराजुद्दौला सिराजुद्दौला आसीन होता है गद्दी पर सत्रह सौ छप्पन से सत्तावन की बात है ये बस। <clears throat> अलीवर्दी खां की अब जब मृत्यु हो गई है, ये जो सिराजुद्दीन, सॉरी, सिराजुद्दौला है, सिराजुद्दौला इसका पौत्र है और इसको यहाँ पर बंगाल का नवाब बनाया जाता है। लेकिन यहाँ पर सिराजुद्दौला के खिलाफ शौकत जंग है, जो कि सिराजुद्दौला का मौसेरा भाई है, वो यहाँ पर नवाबी का दावा पेश करता है और इसका कुछ समर्थन करने लगते हैं हिंदू, जैसे कि राजवल्लभ वगैरह शौकत जंग का यहाँ पर समर्थन करते हैं कि हाँ उसी को यहाँ पर शासक बनना चाहिए। इसी के साथ साथ घसीटी बेगम है, जो सिराज, सिराजुद्दौला की दूसरी मौसी है, वो घसीटी बेगम भी यहाँ पर समर्थन करती है शौकत जंग का। अब अंग्रेजों को पता चल गया है यहाँ पर स्थितियाँ थोड़ी सी कंफ्यूजिंग हो गई हैं उत्तराधिकार को लेकर, परिस्थितियाँ थोड़ी सी अलग हो गई हैं, तो इसलिए यहाँ पर अंग्रेज इस चीज का लाभ उठाते हैं और बहुत ही कुशलता से वो सिराज को आ, मतलब जो सिराज है उसके सामने आ, एक चैलेंज आ गया है कि कितनी कुशलता से वो अंग्रेजों की आ, इस लालच का या इस जो भी षड्यंत्र वो रचने का प्रयास कर रहे हैं वो उनसे मुक्ति पाले। तो सिराज यहाँ पर बहुत ही कुशलता से उनका सामना भी करता है, क्योंकि शौकत जंग के यहाँ पर आ, समर्थक हैं और साथ ही अंग्रेज भी इस चीज से फायदा उठा रहे हैं, क्योंकि अंग्रेजों को उससे कोई फर्क नहीं पड़ता ये बने या ये बने, लेकिन इन दोनों में आपस में झगड़े, इससे उन्हें फायदा होता है। तो इसलिए यहाँ पर क्या होता है, जो सिराजुद्दौला है घसीटी बेगम से, शौकत जंग से और अंग्रेजों से युद्ध करता है और फाइनली उन्हें यहाँ पर हरा देता है और ये यहाँ पर सिंहासन पर आसीन रहता है। अब बात करें जो इसका इस संदर्भ में अंग्रेजों से संघर्ष हुआ है, यहाँ पर संघर्ष के क्या कारण रहे, क्योंकि देखिए संघर्ष इनके बीच में हुआ है तो कोई ना कोई विशेष अवश्य कारण रहा होगा। जैसे <clears throat> सबसे पहली बात करें हम इनके आपस में जो पैतृक वैमनस्य है उसकी, पैतृक वैमनस्य की वजह से इसका आ, जो युद्ध होता है वो होता है अंग्रेजों से। सिराजुद्दौला का जो नाना था अलीवर्दी, जिसने सिराजुद्दौला को बंगाल का नवाब यहाँ पर बना दिया था। अलीवर्दी खां ने सिराजुद्दौला को जाने से पहले एक सीख दी थी। उसने कहा कि उसके समक्ष अंग्रेज़ों के विरुद्ध द्वेष की भावना है, वो प्रकट करने का एक तरीका तो ये है कि जो यूरोपीय दृष्टियाँ, जो सॉरी यूरोपीय जातियाँ हैं भारत के अंदर, ये यूरोपीय जातियाँ बढ़ ना पाए। और वो ये भी कहता है कि ईश्वर यदि मेरी उम्र लंबी करता तो मैं तुम्हें इनसे सदा के लिए मुक्ति दे सकता था, उन्हें शक्तिहीन कर सकता था, लेकिन तुम्हें पहले क्या काम करना होगा? अंग्रेज़ों की शक्ति जो बहुत बढ़ गई है, उन अंग्रेज़ों की बढ़ती हुई शक्ति को घटाना होगा, कम करना होगा, यानी कि अंग्रेज़ों को शक्तिहीन करना होगा। और उसके लिए तुम्हें उन्हें ना तो फौज रखने की अनुमति देनी होगी और ना ही उन्हें किले बनाने की अनुमति देनी होगी। यदि तुमने उन्हें फौज और किले बनाने की अनुमति दे दी तो तुम्हारे हाथ से देश निकल जाएगा। तो अलीवर्दी खान ने ये सारी सीख दी थी सिराजुद्दौला को। तो सिराजुद्दौला के मन में अलीवर्दी खान ने पहले से ही एक द्वेष की भावना भर दी थी अंग्रेज़ों के प्रति। अब दूसरी अगर हम यहाँ पर बात करें, यहाँ पर अंग्रेज़ जो हैं धीरे धीरे अपना प्रभुत्व जमाने का प्रयास कर रहे हैं और इन्होंने हिंदू व्यापारियों के साथ एक गठबंधन कर लिया है। ये क्या काम करते हैं? हिंदू व्यापारियों के साथ गठबंधन करने का मीन्स ये था कि उनको विशेष व्यापारिक सुविधाएँ प्रदान करेंगे और शासन की बागडोर अंग्रेज़ों के हाथ में आ जाएगी। तो इस वजह से क्या होगा, एक मुस्लिम साम्राज्य के लिए इस तरीके का गठबंधन जो हिंदुओं, हिंदू व्यापारियों और अंग्रेज़ों के बीच बन रहा था, वो कहीं ना कहीं एक खतरे की घंटी थी। तो ये इन्होंने क्या काम किया, इन्होंने जान लिया था कि हिंदुओं में जो मुस्लिम साम्राज्य है या ये मुगल साम्राज्य है, इसके प्रति कहीं ना कहीं एक विद्वेष की भावना है। तो अंग्रेज़ इस विद्वेष की भावना का लाभ उठाते थे और उन्होंने सॉफ्ट टारगेट बनाया हिंदू व्यापारियों को। इन्होंने हिंदू व्यापारियों को अपने साथ मिला लिया और सोचा कि इसका लाभ इन्हें क्या मिलेगा, मुगल साम्राज्य के अगेंस्ट ज़रूर लाभ प्राप्त होगा। अब तीसरी इससे संदर्भ में बात करें कि युद्ध क्यों हुआ। युद्ध इसलिए हुआ कि जो अंग्रेज़ हैं, अंग्रेज़ों ने नवाब के शत्रुओं को शरण दी है। शरण कैसे दी है? जैसे सिराजुद्दौला के विरोधियों का नेता था यहाँ पर राजवल्लभ, जो अभी हमने पढ़ा कि शौकत जंग के फेवर में था यहाँ पर कि उसे सिंहासन मिलना चाहिए। तो ये राजवल्लभ को और उसका बेटा है कृष्ण वल्लभ, कृष्ण वल्लभ को अंग्रेज़ों ने शरण दे दी है यहाँ पर कलकत्ता में, ठीक है। और जबकि उन पर घसीटी बेगम के खजाने को छिपाने का आरोप था, यह आरोप था कि उन्होंने घसीटी बेगम जो है उसके खजाने को छिपाया है और मतलब खजाने की हेराफेरी की है। तो अंग्रेज़ों ने क्या काम किया, एक गुप्त तरीके से सिराजुद्दौला का जो भी प्रतिद्वंदी है, जैसे कि शौकत जंग था, शौकत जंग को लगातार सिराजुद्दौला के विरुद्ध भड़काते रहे तो जिस वजह से यहाँ पर सिराजुद्दौला के लिए आवश्यक हो गया था कि अंग्रेज़ों के साथ युद्ध किया जाए और उनको हमेशा के लिए शांत कर दिया जाए। फिर यहाँ पर अगली बात करें तो जो व्यापारिक सुविधाएँ यहाँ पर अंग्रेज़ों को प्राप्त हुई थी, अंग्रेज़ों ने उन व्यापारिक सुविधाओं का यहाँ पर दुरुपयोग किया। दरअसल शुरुआत तो हो जाती है जो फर्रुख सियर है उसी के टाइम से। फर्रुख सियर ने क्या काम किया? इनके प्रति बहुत ज़्यादा उदारतापूर्ण व्यवहार किया अंग्रेज़ों के प्रति और उसने 1717 की बात है, इन्हें बिना चुंगी के व्यापार करने की अनुमति दे दी थी। अब अंग्रेज़ों को जब एक बार बिना चुंगी के व्यापार करने की अनुमति मिल गई है तो उन्होंने इस सुविधा का दुरुपयोग करना शुरू कर दिया और जो भारतीय व्यापारी थे, उन भारतीय व्यापारियों को भी अपने हस्ताक्षर देकर बिना चुंगी के व्यापार करने के लिए प्रोत्साहित किया, क्योंकि ये तो व्यापारियों को वैसे ही अपने फेवर में करना चाहते थे, क्योंकि वहाँ की राजनीति में हस्तक्षेप करना चाहते थे, फिर वहाँ पर अपना प्रभुत्व जमाना चाहते थे। तो इन्होंने क्या काम किया, यहाँ के व्यापारियों को प्रोत्साहित किया कि हम तुम्हें अपने दस्तखत किए हुए जो पत्र है वो देंगे, जिससे तुम्हें चुंगी नहीं देनी पड़ेगी और तुम बिना चुंगी दिए ही व्यापार कर सकते हो। तो इससे क्या हुआ, जब व्यापारी इस, ये काम करने लगे, अंग्रेज़ों के दस्तखत किए हुए पत्रों के आधार पर बिना चुंगी के व्यापार करने लगे तो राज्य की जो आय है, वो राज्य की आय में नकारात्मक प्रभाव पड़ता है, यानी कि राज्य की आय को हानि होती है। तो सिराजुद्दौला इस बात के अगेंस्ट था कि बिना चुंगी के व्यापार ना किया जाए। फिर अगली बात अगर हम करें तो यहाँ पर किलेबंदी हो गई है। अंग्रेज़ों ने यहाँ पर बिना अनुमति के, यानी कि सिराजुद्दौला की अनुमति के बिना ही यहाँ पर किले बनाने शुरू कर दिए और यही काम शुरू कर दिया था यहाँ पर फ्रांसीसियों ने। ठीक है? बिना अनुमति के किले बनाने शुरू कर दिए। अब जैसे ही सिराजुद्दौला को इस विषय में पता चलता है तो वो बहुत ज़्यादा क्रोधित होता है और क्रोधित होने के बाद वो अंग्रेज़ों के और फ्रांसीसियों के जो व्यक्ति हैं, जो बात करने के लिए, यानी कि जो दूत हैं, उनको यहाँ पर बुलवाता है दरबार में और उनको ये कहता है कि तुम लोग एक सौदागर हो। अगर तुम लोग एक सौदागर हो तो तुम्हें किले बनाने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि तुम मेरे संरक्षण में हो, इसलिए मैं तुम्हें किले बनाने की अनुमति नहीं दे सकता। जो भी तुमने किले बनाए हैं, उनका काम रोक दो। अब इस बात से फ्रांसीसी तो सहमत हो जाते हैं, लेकिन अंग्रेज़ सहमत नहीं होते हैं और वो अंग्रेज़ लगातार किलों का निर्माण करते रहते हैं। तो अब सिराजुद्दौला के लिए बहुत ज़्यादा अनिवार्य हो गया था कि अंग्रेज़ जो कि उसकी आज्ञा की अवहेलना कर रहे हैं, उनके साथ युद्ध किया जाए। तो इसी संदर्भ में अंग्रेज़ों और सिराजुद्दौला के जो बीच है, संघर्ष की शुरुआत हो जाती है। और संघर्ष की शुरुआत इस तरीके से होती है जो सिराजुद्दौला की अगर बात करें, वो अंग्रेज़ों से युद्ध करना चाहता ही नहीं था। उसने क्या काम किया था, जब इसके जो फोर्ट विलियम के गवर्नर हैं, ड्रेक ने जब उसकी आज्ञा की अवहेलना की है तो यहाँ पर सिराजुद्दौला के लिए अनिवार्य हो गया है अपनी प्रतिष्ठा को बचाए रखना। तो उस प्रतिष्ठा को बचाने के लिए सत्रह की बात है, कासिम बाज़ार पर आक्रमण किया जाता है। कासिम बाज़ार पर जब आक्रमण किया जाता है तो यहाँ पर अंग्रेज़ कर देते हैं आत्मसमर्पण, क्योंकि वो घबरा जाते हैं। ठीक है? इसके बाद सॉरी इसके बाद फिर से एक आक्रमण किया जाता है कलकत्ता पर। कलकत्ता पर जब आक्रमण किया जाता है तो जो यहाँ पर गवर्नर है ड्रेक ड्रेक क्या काम करता है कि भाग जाता है अपने सेनापति के साथ, मिंचन के साथ कौन से द्वीप पर? फुल्टा द्वीप पर। वहाँ से ये भाग जाता है, जब दोबारा आक्रमण किया जाता है नवाब के द्वारा तो ये वहाँ पर फुल्टा द्वीप पर शरण लेने के लिए चला जाता है। ठीक है, मिंचन फुल्टा द्वीप में शरण लेने के लिए यहाँ पर जब चले गए हैं तो उसके बाद हॉलवेल है। हॉलवेल के नेतृत्व में अंग्रेज़ों ने यहाँ पर नवाब की सेना का सामना किया। अब नवाब की सेना का जब इन्होंने सामना किया, लेकिन अंग्रेज़ यहाँ पर हार जाते हैं और बहुत सारे अंग्रेज़ों को नवाब के द्वारा बंदी बना लिया जाता है और एक पराजय का मुँह यहाँ पर अंग्रेज़ों को देखना पड़ता है। अब क्या काम होता है? अंग्रेज़ शांत बैठने वाले तो थे नहीं। उन्होंने क्या काम किया? बदला लेने की सोची और बदला लेने के लिए मद्रास से एक विशाल नौसेना बुलाई, साथ ही साथ यहाँ पर पैदल सैनिक भी बुलाए और एडमिरल सॉरी एडमिरल वॉटसन थे और कर्नल क्लाइव थे। इन लोगों के नेतृत्व में यहाँ पर सेना भेजी गई है कलकत्ता। अब क्लाइव ने क्या कर लिया है? सत्रह सौ सत्तावन की बात है। जनवरी सत्रह सौ सत्तावन की बात है ये। क्लाइव ने अधिकार कर लिया है यहाँ पर कलकत्ता पर। अब सिराजुद्दौला विवश हो गया है क्योंकि अब क्लाइव का अधिकार कलकत्ता पर हो गया यानी कि अंग्रेज़ों का अधिकार कलकत्ता पर हो गया है। अब इसके समक्ष एक विवशता आ गई है और ये क्या करता है, अलीनगर की एक संधि करता है इनके साथ, यानी कि नवाब और अंग्रेज़ों के बीच यहाँ पर अलीनगर की संधि हो गई है। इस अलीनगर की संधि के अनुसार कंपनी को बंगाल, बिहार और उड़ीसा में, बंगाल में, बिहार में और उड़ीसा में बिना चुंगी के व्यापार करने का अधिकार मिल गया था और यहाँ पर इन्हें यह भी अधिकार मिल गया था कि वो मुद्रा निर्माण कर सकते हैं और जो दुर्ग हैं उनका वो जीर्णोद्धार यानी कि उनकी मरम्मत भी ये यहाँ पर कर सकते हैं। तो ये अलीनगर की जो संधि हुई, ये कहीं ना कहीं अंग्रेज़ों के फेवर की रही और इससे क्या हुआ जो सिराजुद्दौला है, एक दंड भी उसे देना पड़ा, मींस दंड कहें या क्षतिपूर्ति कहें, वो क्षतिपूर्ति अंग्रेजों को देनी पड़ी तीन लाख रुपए के रूप में। यानी कि युद्ध में जो क्षति हुई थी उसकी पूर्ति के लिए तीन लाख रुपया अंग्रेजों को सिराजुद्दौला को देना पड़ा। अब क्या होता है, जब ये क्लाइव का यहाँ पर अधिकार हो जाता है कलकत्ता पर, इसके बाद क्लाइव फिर से सत्रह सौ सत्तावन की बात है, चंद्रनगर पर अधिकार कर लेता है। जब कलकत्ता पर अधिकार हो गया, चंद्रनगर पर अधिकार हो गया, तो अब बंगाल में अंग्रेजों की जो स्थिति है वो बहुत ज्यादा सुदृढ़ हो गई है। ठीक, सुदृढ़ता के बाद यहाँ पर क्या होता है, जो सिराजुद्दौला के विरुद्ध अंग्रेजों ने यहाँ पर अपने षड्यंत्र बंद नहीं किए, उन्होंने फिर भी उसके अगेंस्ट यहाँ पर षड्यंत्र करने शुरू कर दिए हैं। क्लाइव जो है वो महत्वाकांक्षी है, वो इतने से ही संतुष्ट होने वाला व्यक्ति तो था नहीं, क्योंकि उसने अंग्रेजी साम्राज्य की स्थापना का एक स्वप्न देखा था और वो इस स्वप्न को पूरा करना चाहता था। तो इस स्वप्न की पूर्ति के लिए उसने क्या काम किया, उसने नवाब के दरबार में अपने व्यक्तियों को वहां पर सेट कर दिया और सेट करने के बाद यहाँ पर साम्राज्य में लगातार साजिश और विश्वासघात यानी कि एक षड्यंत्र पूर्वक यहाँ पर एक जाल बिछाया। और यहाँ पर मुख्य व्यक्ति इनने अपने अंडर में जो किए थे उसमें था मीर जाफर। मीर जाफर था सेनापति और उधर था मानिक चंद। मानिक चंद कलकत्ता का प्रभारी अधिकारी था। इसके अलावा थे अमीचंद जो एक सौदागर था, बहुत अमीर था, उसको साथ में लिया। एक जगत सेठ था जो बंगाल में बैंकर की भूमिका में था, और खादिम। इन लोगों को इसने क्लाइव ने अपने अंडर में लिया और इनके माध्यम से दरबार में षड्यंत्र बिछाना शुरू कर दिया। अब क्या होता है, जो ये पूरी साजिश हो रही है, इस साजिश का एक उसने नेता बना दिया है और वो नेता बनाया है अमीचंद को। अमीचंद को जब नेता बनाया है तो अब उसने क्या काम किया, इसने कहा ठीक है हम जैसा तुम कहोगे, क्लाइव से इसने कहा जैसा तुम कहोगे ठीक है हम वैसा करेंगे, लेकिन इसके बदले में मुझे नवाब के खजाने से धन का चाहिए पांच प्रतिशत और हीरे जवाहरात का चाहिए पच्चीस प्रतिशत कमीशन के रूप में। अब क्लाइव जो था, अब इतना धन देने के लिए तो इतना सारा षड्यंत्र कर नहीं रहा था, तो क्लाइव को ये बात समझ तो आ नहीं रही थी कि ये इसने क्या किया है, इतनी सारी डिमांड की है और क्लाइव इसे इतना सारा धन देना भी नहीं चाहता था। तो अब क्लाइव ने यहाँ पर चालाकी की और मीर जाफर से जो संधि होने वाली थी, इसकी मीर जाफर से होने वाली संधि के दो संधि पत्र इसने क्लाइव ने बनाए हैं।
ठीक है? एक संधि पत्र था वास्तविक और एक संधि पत्र था जाली, यानी कि एक फर्जी था। जो सफ़ेद कागज़ पर था, वो तो था वास्तविक संधि पत्र और एक जो दूसरे लाल रंग के कागज़ पर संधि पत्र बनाया गया था, ये था जाली। अब यहाँ पर क्या होता है, जाली संधि पत्र पर अमीचंद को जो भी उसने डिमांड की थी कि पाँच प्रतिशत और खजाने से पच्चीस प्रतिशत के जो कमीशन है वो मुझे चाहिए तो जाली संधि पत्र पर तो उसने वो सारी शर्तें यहाँ पर पूरी कर दी। लेकिन वास्तविक संधि पत्र जो था, वास्तविक संधि पत्र पे हस्ताक्षर होने थे क्लाइव के और वॉटसन के। लेकिन जाली संधि पत्र पर वॉटसन ने यहाँ पर हस्ताक्षर करने से मना कर दिया तो क्लाइव ने उसी के जाली हस्ताक्षर कर लिए और जाली हस्ताक्षर करने के बाद संधि पत्र में मीर जा, में जो मीर जाफर ने अंग्रेज़ों को बहुत सारी सुविधाएँ देना यहाँ पर स्वीकार कर लिया। अब वो जो जाली था उससे अमीचंद संतुष्ट हो गया कि यदि हम ये अंग्रेज़ सफल हो जाते हैं तो मुझे पाँच प्रतिशत और ये पच्चीस प्रतिशत के रूप में जो यहाँ पर कमीशन है खजाने से पाँच प्रतिशत का धन मिलेगा और हीरे जवाहर से पच्चीस प्रतिशत का कमीशन मिलेगा तो ये यहाँ पर संतुष्ट हो गया। संधि पत्र में जो मीर जाफर के साथ संधि की गई उसमें क्या होता है? कि कुछ शर्तें देने का वचन किया मीर जाफर ने अंग्रेज़ों को। पहला तो ये था कि बंगाल का नवाब मीर जाफर को बनाया जाएगा और वो अंग्रेज़ों को हर तरीके की व्यापारिक सुविधा प्रदान करेगा। ठीक है? दूसरा यहाँ पर था कलकत्ता पर उनका पूरा अधिकार मान लिया जाएगा, यानी कि पूरा किसके नियंत्रण में आ जाएगा? अंग्रेज़ों के नियंत्रण में आ जाएगा। और जो कंपनी है उसको 24 परगनों की यहाँ पर जागीरदारी देनी पड़ेगी। ठीक है? यानी कि जो ये नवाब है, नवाब ये चाहता था, जो ये संधि की गई थी, पहला तो जैसा हमने कहा कि जो बंगाल का नवाब बनेगा मीर जाफर, और कलकत्ता पर वो अपना पूरा अधिकार मानेगा, यानी कि जो नवाब है वो अपना पूरा अधिकार यहाँ पर कलकत्ता पर मान लेगा। और कंपनी को इसके बदले में क्या देगा? चौबीस परगनों की जागीर देगा, यानी कि जमींदारी उसको देगा चौबीस परगनों की। साथ ही ढाका और कासिम बाज़ार में उन्हें दुर्ग बनाने की अनुमति प्रदान कर देगा, यानी कि अंग्रेज़ों को दुर्ग बनाने की अनुमति का भी एक वादा संधि के अनुसार कर लिया है मीर जाफर ने, यानी कि कासिम बाज़ार और ढाका में यहाँ पर दुर्ग बनाने की अनुमति देने की बात कर लिया। और इसके साथ ही यहाँ पर जो धन के लिए ये सब किया जा रहा था, यहाँ पर क्लाइव और उसके पदाधिकारियों को बहुत सारा धन देना पड़ेगा। अब अगर हम यहाँ पर कहें, जो ये संधि की गई थी, संधि तो लगभग एक तरफा संधि थी, सिर्फ़ नवाब बनने के लालच में उसने अंग्रेज़ों से इस तरीके की संधि की। अगर इतिहास के बात कहें तो जो मीर जाफर है और जो अमीचंद है, मीर जाफर और अमीचंद ने अपने स्वार्थों की पूर्ति के लिए जो अपना देश है या जो स्वामी भक्ति है या जो नवाब के प्रति उनकी निष्ठा है, उस निष्ठा को उन्होंने बेच दिया और अपने स्वार्थ सिद्धि के लिए बहुत ही ज़्यादा घृणापूर्ण और निंदनीय काम किया। और इन दोनों का नाम अगर इतिहास में कहें तो सदैव एक देशद्रोही के रूप में ही लिया जाएगा, क्योंकि इनके इस तरीके से संधि करने के कारण और अंग्रेज़ों को इतने अधिकार मिल जाने के कारण जो अंग्रेज़ हैं अपने पैर यहाँ पर पसार पाए। अब यहाँ पर बात करें अगर जो आज के वीडियो में बात हम इतनी ही करेंगे, क्योंकि अगले वीडियो में हम खुल पूरे विस्तार रूप से चर्चा करेंगे प्लासी के युद्ध की, यानी कि स्थितियाँ बदल चुकी हैं और यहाँ पर जब सिराजुद्दौला के विरुद्ध यहाँ पर जो साजिशें लगातार की जा रही हैं तो सिराजुद्दौला और अंग्रेज़ों के बीच जो संधि हुई थी, यहाँ पर क्लाइव ने आरोप लगा दिया था सिराजुद्दौला पर कि वो संधि भंग कर रहा है और फिर फाइनली क्या होता है, प्लासी का उनके बीच में युद्ध होता है। तो प्लासी के युद्ध के विषय में हम पढ़ेंगे अगले वीडियो में, इस युद्ध का क्या महत्व रखा रहा इस विषय में जानेंगे और साथ ही हम जानेंगे मीर कासिम और अंग्रेज़ों के विषय में। तो परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। सबसे महत्वपूर्ण, आप लगातार हमारे साथ बने रहिएगा। अगले वीडियो में जल्दी मिलेंगे, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।